ओके हेलो बच्चों कैसे आप सब तो आज हम एलेक्ट्र स्क्राटिक में एलेक्ट्रिक पॉडेंशन और कैपेसिटेंस का लेक्षर नॉमबर सिक्स पढ़ने जा रहे हैं जिसमें कैपेसिटेंस क्या होता है तो कैसे कैल्कुलेट करेंगे उसका बढ़ियासा इंट्रोडक्श और हेडिंग लगा दीजे एलेक्ट्रिकल कैपेसिटेंस क्या हेडिंग रहेगा बच्चों एलेक्ट्रिकल कैपेसिटेंस ठीक है न कैपेसिटेंस यह अपने नाम से ही इंट्रोड्यूस कर रहा है बोलो कर रहा है कि नहीं कर रहा है कैपेसिटेंस अपने नाम से ही इंट्र उसका मतलब यह पर्चे दे रहा आपना, कि हम क्या है? तो capacitance जहां भी सब्द आ जाए, word आजाए आपके questions में, वहाँ capacitance निकालने के लिए मतलब capacity निकाल रहे हैं, क्या निकाल रहे हैं? capacity वर्ड से ही एक बना है capacitance, ठीक है न? तो यहाँ electrical capacitance पढ़ना है, सिर्फ capacity नहीं पढ़नी है, क्या पढ़नी है, electrical capacity, clear है, तो electrical capacity का मतलब यह होता है, कि electrical property आजाए किसी body में, क्या आजाए, electrical property, और electrical property हम 1st chapter में पर्चुके है, electric charges and field में, मतलब body के अंदर attraction की property आजाए, या repulsion की, अपने surrounding electric field बना सके, कुछ potential रख सके, तो उसे बोलते हैं क्या electrical property, clear, जैसे मालों कोई conductor है, यह क्या है, एक conductor है, अब यह आप conductor कैसा मान सकते हो, is spherical, conductor, आप लोग को पता होगा, conductor होता क्या है, conductor क्या होते हैं, basically गर बात करें, तो metals होते हैं, क्या होते हैं, metals, जैसे कि aluminum, और क्या क्या, silver, copper, gold, यह सब क्या होते हैं, metal होते हैं, अगर metal का कोई भी surface, अगर हम ले लेते हैं, इस पर अभी कोई charge नहीं है, क्या नहीं है, charge, कोई charge नहीं है, है ना, मतलब neutral body है, अब neutral body है, अगर यह charge अगर इसके उपर आएगा, तो क्या होगा, जरा सुचिए, क्या इसकी एक level होगी, अगर charge create हो जाएगा, तो, मालो आपने क्या किया, इसको rubd किया, क्या किया, rubd किया, rubd किया, रब करने सब, इस पर charge कितना आगया, plus q आगया, कितना आगया, plus plus plus, यह charge create हो गया, इस body पर, clear, अब plus q आने से, इसके surrounding में क्या बन गई, इसकी electric field बन गई, बोलो सब पढ़ा है चीज़, electric field बनने से क्या होगा, उसमें, इस point पर अगर हम कोई दूसरा charge रखें, तो वो अलग-अलग point पर, अलग-अलग repulsion force experience करेगा, जैसे मालो, इसके surrounding क्या है, field है, हमने कहा क्या है, यह point A है, यह point B है, मैं एक test charge लेता हूँ, जिसके उपर experiment करते हैं, वो है, plus q नॉट, अगर इसको field में यहाँ पर रखेंगे, तो क्या यह इससे repel हो जाएगा, वो है, plus plus को दूर भगाता है, और plus minus रहल दोस्ती करेगा, है ना, तो यह इसको repel करेगा, अच्छा, इसको अगर हम यहाँ पर रखें तब क्या होगा, तो यहाँ पर भी repel होगा, अब नगर आप से कोई यह पूछे, कि इन दोनों point में सबसे ज़्यादा force कहा लगेगा, आप कहोगे A पर, तो कहेंगे A का potential ज़्यादा है, है कि नहीं, क्या बताओगे, A का potential ज़्यादा है, B के potential से, मतलब electric field में ही वो दो points है, जिसके potential क्या है, अलग अलग है, इसका potential ज़्यादा है, इस इस तरह से क्या होगा, potential, electric field के direction में क्या होगा, decrease करेगा, clear है ना, और maximum potential कहा मिलेगा, आप लोग को मैंने proving भी कराया है, इसके fourth lecture में, अगर आप लोग के fourth lecture में देखिए, तो आप जाकर संजाई पांडे क्लास से सब्सक्राइब कर सकते हैं, इसी नाम से जिस कोचिंग का न जालेंगे, electric, potential and capacitance, lecture four, जालेंगे तो वहाँ पर हमारा lecture मिल दाएगा, ठीक, या थर्ड लेक्शर में, बार इस लेक्शर से हैं, तो spherical surface अगर है, तो in the direction of electric field, potential घड़ता है, और surface में क्या होता है, maximum होता है, और जिसके लिए हम लोग graph हमने बताया है, graph कुछ इस तरह से होता ह center से लेकर के अंदर तक पुरा surface पे constant रहता है, outside एक्टिफिल घड़ता है, तो graph कुछ इस तरह बनेगा हमारा, clear, graph हमारा इस तरह बनता है, V versus R का graph, clear है, इसका मतलब potential कहां पे होगा सब जादा, surface पे, तो आप यहाँ क्या observe कर रहे हो, जब charge आपने दिया था, तब क्या potential था नहीं था, जैसे ही आपने charge किया, इसके surface तो maximum और आगे minimum की बात होने लगी, बोलो हुआ नहीं हुआ, इसी experiment को देखा गया और कहा गया, इसको किस ने देखा मालूँ है, Faraday ने देखा, किस ने देखा, Michael Faraday ने इसको देखा, experiment किया, और यह observe किया, कि अगर किसी भी conductor को आ थीन मेथड होती है, पहला है by friction, दूसरा induction, और थर्ड है conduction, बढ़ा है ना, तीन मेथड, तो कोई भी एक मेथड से अगर आप charge provide करोगी, तो उसका potential क्या होता है, ग्रो करेगा, अभी plus Q दिया है, तो उसके corresponding में कुछ potential आ गयाएगा, है ना, और अगर आप 2Q देखे तो हो स क्या बढ़ रहा है, potential, अच्छा, अजर इसका उल्टा बोला जाए, अगर कोई कहें कि potential बढ़ रहा है, इसका मतलब क्या समझेंगे, charge भी बढ़ रहा है, वो लो क्या सकते हो ना, तो potential हम लोग मेजर करते हैं, क्या मेजर करते हैं, potential, charge मेजर नहीं कर पाते हैं, am I right practically, charge मेज करेंगे, तो हम जब charge मेजर करते हैं, तो electric current हम लोग देखते हैं, पहले, I is equal to Q by T, तो Q is equal to I into T लगा करके charge निकाल लेते हैं, है कि नहीं, इसलिए electric current fundamental quantity होती है, आप तो कोई भी पता है, तो charge क्या है, derived quantity है, तो charge हम लोग बाद निकालेंगे, लेकि पहले क्या मेजर करते है पोटेंशिल, बोलो ही मेजर करेंगे न, तो potential पे charge डिपेंटर है, या charge पोटेंशिल डिपेंटर है, दोनों का sense एक ही है, तो ये by experimentally इहोंने बताया, कि जब किसी भी body को charge प्रोवाइट करेंगे, तो उसका potential क्या होगा, increase करने लगता है, क्या करने लगता है, increase, तो हमने मा by experimentally, by experimentally, q is directly proportional to v, ये कहा faraday, मतलब v बढ़ रहा है, मतलब charge बढ़ रहा है, उस body पर, अगर ये body आप मानते है, conductor है, अगर मानते है, सपोज, ये क्या है, conductor है, conductor का rod है, मालो आयरन का rod है, आपने charge दिया, मतलब इसका potential बढ़ा है, अगर किसी दे का नहीं potential बढ़ा है, इसका अगर क्या कहेंगे, charge बढ़ा है, clear, तो by experimentally नहीं यहीं बताया, potential ग्रो करेगा, तो charge ग्रो करेगा, तो q is directly proportional to v, उन्हेंने बताया, और जब इसी equal किया, तो एक constant लिया, c, क्या लिया, c, constant है into v, ये proportionality constant है, और यहीं से c की value निकाला, तो वो बताया, q by v, इस proportionality constant को, this proportionality constant, is called capacitance, ये ही क्या है, capacitance है, clear na, ये ही क्या है, capacitance है, ये ही क्या है, capacitance है, ये by experimentally, यहों निकाला, तो इसमें नोट क्या करेंगे, इतनी बात क्लियर होगी न, कोई कन्फूजन, नो, तो लिखेंगे, on increasing the charge, on increasing the charge of a conductor, its potential increases, यह लिखें, first point of look, on increasing, on increasing the charge of a conductor, its potential increases, clear, figure draw करके, potential कितना होता है भी, by experimentally, q proportional to v, clear, equation हम इसको बनाईए, first, तो वीडियो स्टॉप करके, पहले आप लोग यहां तर नोट करेंगे, तो define करना है C को, तो C define करेंगे इसी फार्मूले से, q by v से, clear, तो करेंगे जाइस के लिए, हम उपर series कर रहे हैं, यहां पर जो voltage हैं, वो कितना ले लेते हैं, one, कितना ले लेते हैं, one, चीक है, if v is equal to one volt, अगर हमने किसी conductor का potential one volt बढ़ाया, कितना बढ़ाया, मालो सुरू मुझ कर रहा होगा, 10 volt, suppose that, कितना था, 10 volt, और 10 volt से हमने क्या कर लिया, 11 volt कर लिया, और एक volt बढ़ाने में, charge की जो requirement है, वो कितना हो, one, कूलंग हो, कितना हो, one, कूलंग, so by equation, then by equation first, capacitance कितना होगा, one, कूलंग पर, बोल्ट, clear, one, कूलंग पर, बोल्ट, तो यहां से हम define कर सकते हैं, यह ऐसे define करिए, यह तो हो गया, one, कूलंग पर बोल्ट को define करना, दूसरी बात, हम अगर define करेंगे, तो क्यों नहीं लेते हैं, क्यों को छोड़ देते हैं, क्यों को छोड़ देते हैं, आप यह unit पर define कर रहे हैं, unit capacitance का, ठीक है, then, अब सिर्फ हम देते हैं, one volt, by question first, C is equal to Q, बोलो हो जाएगा, अगर यह बताएगे, हमारा यह 10 volt है, और मैंने इसका 11 volt किया, तो कुछ चार्ज लगेगा, तो जितना चार्ज लगेगा, एक बोल्ट बढ़ाने में, उसी charge को, उसी amount of charge को हम लोग क्या कहेंगे, उस body का capacitance, clear है न, उस body का क्या कहेंगे, capacitance, एक बोल्ट increase करने में, किसी भी body का, किसी भी conductor का potential, एक बोल्ट बढ़ाने में, जितना charge requirement होती है, वही क्या होती है, उसकी capacitance, तो हम इस से definition देंगे, क्या देंगे इसका, तो कभी-कभी आ जाता है, defined one, क्या देते है, defined one, capacitance, या defined only capacitance, तो कैसे define करेंगे, तो उसमें option में दिया रहता है, है न, amount of charge per unit bolt, option A, option B में दिया रहागा, amount of charge per and two bolt, ऐसे requirement रहेगा, है न, तो कुछ लोग, none of these लगा देते हैं, एक option ये भी दरहता है, उनको समझने आता कौन सा option सही लग रहा है, तो define करना जिरूँ सिखिए, hence, amount of, amount of charge required, required by a conductor, by a conductor, to increase, increase, its potential of one volt, its potential of one volt, one volt potential, को increase करने में, जितना charge के requirement होती है, that is called to be capacitive, तो आप इसको लिख सकते हैं, वर्डिंग में, ये सब points के हैं, बहुत important है, ठीक है, conceptual points है सब, ठीक है, very conceptual, और ये कुछ बच्चों को नहीं पता होता है, formula तो सब रख्टा मारक के, दुशार स्क्वेस्टन नुमेरिकन सॉल्ब कर लेंगी, लेकि छुटे छुटे बातों में फास जाते हैं, उसका कारण है कि basic clear नहीं होता, तो नोट करिए फटा फटेस को, थोड़ी सी health problem है, इसलिए फुला खुल के बोल नहीं पा रहा हूँ, फिर भी courses कर रहा हूँ, clear है को problem तो नहीं है, वाइस में मुझे पता नहीं को लग रहा है कि problem है, आप लोग तो problem नहीं है ना, clear है वाइस, अच्छे से, खीक है, तो इरेस करें इसको, अब हम बात करेंगे इसकी SI unit की, किसकी बात करेंगे, SI unit, इरेस कर दें, उपर से इरेस कर रहे हैं, SI unit, SI unit, of C, तो कैसे निकालेंगे, चार्ज का होता है कूलं, इसका होता है बोल्ट, तो कूलं, पर बोल्ट, और इसी को अब लोग कहते हैं, फैरड, क्या कहते हैं बच्छों, फैरड, कुछ लोग फराड पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं, फराड, पच्छे पढ़ देते हैं, जब पढ़ाता हो तो कहते हैं, सर फराड लिखे नहीं हैं क्या सराब, अब फराड हो नहीं थे, फैरड नहीं थे, वो अपना फैराडे, जो ए वाई होता है, इसको हटा दिए, आप यहाँ पर फैराडे फैराडे लगा दे, तो गर्बट हो जाता मामला, है ना, तो वन फैराडे होता है, 96,500 कूलं कितना होता है? 500 कूलं पता ही नहीं होगा अब लोग को, वन फैराडे, याद नहीं नोट कर लीजिए वन फैरणे होता है 96500 कूलंб ये बिगर यूनिट अफ़ चार्ज है चार्ज की हाईएस्ट यूनिट तो कैपस्टेंस में कैसे यूज कर सकते हैं, बताईए क्या हम कैपस्टेंस में यूज कर सकते हैं नहीं कर सकते तो उन्हेंने क्या किया एवाई को हटा दिया क्या गया फराड आ गया मतलब फैरड पढ़ते हैं है ना फैरड तो याद रखना आप लोग कैपेसिटेंस की जो यूरिट होती है फैरड और डिनोट करेंग कैपिटल एफ से तो वन फैरड इस एक्वल टू वन को डिफाइन होता है किसको डिफाइन होता है हा मतलब वन फैरड को डिफाइन कर रहे हैं लोग वन फैरड कैपेसिटेंस को डिफाइन कर रहे है चीक है ना यह है तो जो यूनिट होती है उसी से हम लोग उसकी बात करेंगे उसी की पहचान होती है उसके यूनिट से है के न अगर 50 के आगे हम लगा दे मीटर, तो आप समझ जाओ कि लेंथ की बात कर रहे हैं, अगर मैं 50 के आगे कूलम लगा दू, समझ जाओ कि चार्च की बात कर रहे हैं, और 50 के आगे मैं फैरेट लगा दू, समझ जाओ कि बात कर रहे हैं, है कि नहीं, तो किसी भी क्वांटिटी क जो पहचान होती है बच्छों वो उसके units होती है तो सबसे जो आगा class 11 में जो chapter होती है units and measurement very important chapter होता है उससे NEET में दो questions हर साल fix होती है दो questions एक dimension से और एक error से clear? दो questions NEET exam में fix है ठीक है तो 50 questions आपको put up करने होते हैं physics में तो erase करें बिटा इसको तो one faraday कोई पूछे कितना होगा? one faraday one column per gold अच्छा कर मैं ऐसा लिख दो ध्यान दो कभी-कभी mcq में option में अगर लिखा रहे one faraday is equal to अब आप लोग बताएगा na option A one column per meter square B one column faraday inverse C one column per farad is square D none कौन साप्शन राइट होगा? बताएए बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है one farad is equal to कौन साप्शन राइट है? B one column farad inverse बोलिए अरे भाई क्या करोगे? उल्टा लिख दिये क्या? सौरी यहाँ पर कूलंब पर बोल्ट होना चाहिए एक लिख हाँ ठीक है मिस्टेक से हमने उसको farad लिगिया यहाँ C V minus 1 है ठीक है यहाँ मालो C V square है ठीक है आप क्या करेंगे? B B option क्योंकि आप समझगे कि इसको उपर ले जाना है हमको ठीक है तो इस V minus 1 उपर जाएगा और 1 farad defined हो जाएगा तो ऐसे time से क्यों आ सकता है तो आप इसमें और इसमें confused मत होईएगा अगे बढ़े आप अब कुछ other units भी है इसकी जो use भी आती है लेकिए some other units of capacitance some other units of capacitance are microfarad, millifarad, microfarad, picofarad बताओ यह कितने होता है milli में होगा micro में picofarad very good तो यह हम लोग convert करने में help लेते हैं इसका कभी कि में numericals में picofarad micro में भी दिया रहता है millifarad में भी दिया रहता है हाँ mu u नहीं है mu micron ठीक है तो उसका symbol है Greek letter तो लगता जैसे u कि तरह लेकि उसमें भी difference है एक पूछ इदर लटकी है और एक बड़ी है छोटी है तो difference है दोनों में ठीक है तो यह था capacitance के बारें बच्चों बहुत important है तो conductor में कोई भी material हो ठीक है अब ज़रूरी नहीं कि conductor ही हम लोग हमें सा यूज करेंगे कभी वी question में हम लोग जो dielectrics होते हैं उनका भी हम लोग यूज करते हैं क्या यूज करते हैं dielectric का भी capacitance निकलते हैं example जैसे water है ना वो water की drop जो होती है वो कैसा होती है spherical होती है water droplets जैसे कि water droplets में water में क्या होता है surface अगर drop है उस पे भी charge crate होता है water की drop पे charge crate होगा और कई drops अगर मिल की एक बड़ी drop बना रही हो तो बड़े drop पर charge कितना होगा बड़े drop का potential कितना होगा और बड़े drop का capacitance कितना होगा ऐसे question नीट exam में पूछते हैं case आपने board में बहुत rare कैसे पूछता है लेकिन drop बाले जो case होते हैं बड़े नीट exam में देखने को मिल जाते हैं ठीक है तो drop पढ़ने के लिए हमें किसी spherical conductor का capacitance कैसे निकलते हैं क्योंकि drop spherical shape में होता है बोलो होता गी नहीं होता तो इस sphere का किसी भी sphere का capacitance कैसे निकाले उसके लिए एक general formula आपके पास होना चाहिए तो अब हमनों क्या सिखेंगे पहले पहले सिखेंगे capacitance of a spherical conductor मतलब जो sphere shape में है उसका capacitance कैसे निकालेंगे जर्मर फार्मर पढ़ लिए C square to Q by V लेकिन प्रापर अगर प्रापर कोई spherical conductor हो तो उसका हमनों कैसे निकालेंगे capacitance जैसे कि एक्जाम्पल में आजाए water drops, oil drops है कि नहीं तो drops क्या होते है spherical होते है अब उसमें कौन सा फार्मॉला लगाएगे C square to Q by V गलत हो जाएगा वही पे वो basic फार्मॉला है तो अब हम उसी का help लेकर के अच्छे अच्छे लेवल का है ना बढ़िया बढ़िया लेवल का क्या निकालेंगे capacitance का फार्मॉला तो हेटिंग लगा दीजिए सबसे पहला capacitance of spherical conductor capacitance of spherical conductor conductor है ना कौन सा conductor है अज़न कोई अगर कोई conductor ना होतो हम कोई spherical body ने सकते हैं तो इस spherical की case में हम लोग यही यूज करेंगे अभ यह नहीं इगी spherical conductor सर्दे heading लाया तो बस यही लगाएंगे conductor तो पिलगाएंगे conductor अगर insulator देए तो अगर नहीं लगाएंगे अभी अपलाई करोगे ठीक है ना वह तो हमने एक मोटा मोटा conductor नाम दे देते हैं capacitance heading लगाएंगे सब लोग capacitance of spherical spherical conductor spherical spherical का मतलब sphere mind में बैठा लेजी बस चलो एक हम sphere बनती है यह है एक sphere बन गया sphere बोलो बन गया बढ़िया लग रहा है sphere अच्छा है छीक है इसका center भी होगा बलो यह सर सेंटर होगा है ना होगा ना कोई confusion रही है ना चलो थोड़ा ले ले यहां पर चलो यहां ले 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 यहां पर अगर center होगा तो radius यह होगा चलो radius ले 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 तहीं यह है आपका radius कितना ले ले capital R बोलो ले ले ठीक है अब यह conductor कहां मानोगी है हवा में है की vacuum में है की medium में मालोगा तुमारे सामने रखा है तो हवा मालोगी है है ना अगर मैं इसको oil में डूबा के रखो तो क्या करोगी तो medium है तो पहले medium माल ले की air vacuum माले पहले तो जर्मली जो questions फसेंगे ना उससाथ air वाले ही रहेंगे क्या रहेंगे हाँ जो need exam questions आ है maximum air वाले ही questions मिलेंगे ठीक है oil drops जो भी रहेगा ना वो drops से based related question रहेंगे तो हम air में ही मान के चलेंगे और उसकी ही numerical solve रहेंगे ठीक है तो यह air में है क्या हाँ पे है air में ठीक आपने क्या किया इसको charge provide दिया क्या दिया charge कितना दिया plus q दे दिया charge कहां आएगा इसके surface पर अंदर जाएगा charge शोर है आप लोग भड़क खाए ना electric field वादा concept अंदर कोई charge है वेरे गुड इतना तो sincere है आप लोग अच्छा जब charge आएगा तो potential भी क्या देगा बढ़ेगा तो potential कितना माल लेते हैं इसका हो गया V क्या यह potential सिर्फ surface रहेगा क्या यह potential सिर्फ surface पर ही रहेगा कि कहीं और भी रहेगा अगर हम यह potential V surface पर माल लेते हैं क्या अंदर potential रहेगा, तो एक बात याद रहना, potential inside and outside surface पर, surface पर और अंदर, potential same होता है, इस बात को आप जानते हो, पढ़ा भी चुके आपको, लेकिन outside कहीं point लेते हैं, तो decrease करेगा, हमको उससे मतलब बिलकुल नहीं है, हमें इसके surface तक ही observe करना है, कहां तक? तो ये conductor है बेशारा हमारा, आपने चार्ड या प्लस क्योल हो गया, potential भी, आपने और चार्ड या ध्राम से, फिर इसका potential बढ़ दिया, तो अब चार्ड देते रहोगे ये, potential बढ़ता रहेगा, क्या हमेशा potential बढ़ता रहेगा, चार्ड लेने की capacity, इसकी कम नहीं होगी, चार मौमोस खाने दुकान पहुचा, दस मौमोस खा लिया एक बार में, है ना, कितने, आप लोग कितने खा सकती हो, दस, मालों हमने कहने 20 खाओ, खा सकती हो, नहीं खा पाऊगे ना, जो भी मिले आ फिक, फिक दोगे ना, एक करोगे ना, रहटाओ ले जाओ, उसको दे दो, यह कि अपनी यह क्या होगी लिमिट होगी उसी को हम लोग कहते हैं capacity या capacitance clear तो charge करने की इसकी limit है तो हमने माल गया कि कितना maximum है Q कितना maximum charge है इसके अब इससे जाद charge यह नहीं ले पाएगा और इसकी corresponding में potential कितना हो अब जो वी है वो कितना है यह आपको पता लगाना है वी कितना होता है surface पे inside constant होता है कहोगे क्यू बाई हार यह होता है ला तो because potential due to point charge which equal to kq by radius लेंगे इसका r बोलो यह लेंगे okay radius r लेंगे तो हम k की प्लेस्ट कुछ हो रख सकते फोर पाई epsilon not because q equal to क्या होता है फोर पाई क्या होता है फोर पाई बोलते भी नहीं हो वन बाई फोर पाई epsilon not मतलब छापने में मगन हो गए हो है ला इस को डाग यहां रख देंगे तो वी कितना है आपनको मिकता मिला वन बाई फोर पाई epsilon not q by capital r equation number second इस वी की वैलू था कि कहा पेस्ट कर दो इसके प्रेस में रख सकते हो तो फास्ट एंड सेकेंड सी स्क्वल टू क्यू बाई फोर पाई epsilon not q by capital r q उसे क्यों मर गया यह कहा जाएगा ऊपर सी स्क्वल टू फोर पाई एपसाइल नॉट इन टू आ तो गया फार्मूला एक्वेशन नामबर थर्ड आई हैब डन ना चालो नोट कर लो जल्दी से वीडियो पॉस करके ओके के रिस करें बटा देखो यह जो एक्वेशन है इसको देख कुछ लग रहा है लेकि मुझे लग रहा है यह कॉंस्टेंट है तीनों बोलो है तो यह किस पर डिपेंड कर रहा है आर पे बास बास जादा नहीं हो जाओ बास हो गया आगे नहीं तभी मैं बोल रहा हूं कि यह क्या है तीनों कॉंस्टेंट क्या यह भी वैरी करेंगे क्या कि पाई की वैरी हट जग चेन होती रहेगी लेस टू प्लेस है था नहीं है ना तो आर पर डिपेंड है इस बास से अग्री हो तो यह दखना इस बाई क्वेशन फोर्ट थर्ड सी इस डारेक्टली प्रपोर्शनल टू आर मतलब रेडियस अगर बढ़ेगा तो सी भी क्या होगा और रेडियस बढ़ने का मतलब यह है कि बड़ा सा स्फियर बनेगा है ना इतना चोटा सा स्फियर है इतना चोटा समाल लो उसका रेडियस बहुत काम है और इतना वाला स्फियर है रेडियस तो कैपेस्टेंस किसका ज़ mail होगा छोटे वाले कि बड़े वाले का गोड़ तो क्वेंशन में आपसे पूछे कि ल माले समें यहाँ कि पूछ और जड़ा होगास už समॉल इसस्फियर की लार्जस्फियर तो क्या बताएंगे आप इसका मैं सबसे जयादा होगा क्लियर तो रेडियस पर डिपेंड करेगा रेडियस इतना ज़्यादा होगा कैपेस्टिंस इतना ही वो ज़्यादा चार्ड डिस्टूर्ड कर सकता है भाई अभी आप लोग दज मोमोस खाऊगी है मुझे ले चलोगी तक इतना खाऊंगा मैं बीस तो खाई लोगा है अब सब्सक्राइब लगा है मोमोस खाने का सब्सक्राइब तो आप देखें कि कैपेस्टिंस हमारे जादा होगी थोड़ी सी अरे खाऊंगा नहीं मुझा कर रहा हूं ठेक है मैं खाता ही नहीं है फास्टूर्ड जलती है तो कहने एक संस यह है कि जो कुछ परसन की कैपेस्टी जादा होते ही खाने की कुछ लोग 20 रोडी खाते हैं 25 रोडी खाते हैं कुछ लोग चारोटी में ठक जाते हैं है के नहीं तो बड़े जो बड़े होंगे पहलवान लोग होते हैं है ना वो ज्यादा है कैपेस्टी होगी ना भी खाने की और तो जो नारमल लाइफ जीद रहा है वो, कम खाएगा, ऐसी छोटा स्वियर, चार्ज कम स्टोड करेगा, बड़ा स्वियर, बस यही सिंपल साथ लॉजिक है, इसको पने रियल लाइज जोड़ दो फिजिक्स आसान हो जाएगी, बहुत ही आसान है फिजिक्स, लेकिन आप लो हो समझ में आएगा, कि हाफ फिजिक्स और रियल लाइफ में हम लोग में कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, सब कुछ नेचर में हमको दिया है, हम लोग इसका यूज कर रहे हैं, प्लियर, अभी भी डिस्कवरी बाकी है, और डिस्कवर करना है, है ना, आये बढ़ते ह तो सी प्रपोस्टनल टू आ, अगर हम कहें कि ये किसी मीडियम में रखा हो तब क्या कहें, अगर मालो आ जाए बात तो, लेकिन नुमेरिकल की सफिशेंट है ये, अगर मीडियम में हो तो क्या होगा, इफ इस स्फियर या स्फेरिकल कंड़क्टर is placed, is placed in a medium of dielectric constant, dielectric constant k, then, तब सी मीडियम का फार्मला होगा, k टाइम्स इंक्रीज कर जाएगा, और charge stored करेगा तब, मतलब 4 pi epsilon naught k into r, ये हो जाएगा फार्मूला, clear है, और तब c depend करता है, k पर भी ध्यान रखना, जितना ज्यादा dielectric constant होगा, उतना ज्यादा charge हो, क्या करेगा, stored करेगा, air या vacuum का dielectric constant k होता है, one, और other medium का one से ज्यादा, तो के अगर two times भी बढ़ गया, तो capacitance कित्मा हो जाएगा, two times increase कर जाएगा, भलो है कि नहीं, अगर किसी का case equal to ten है, तब ten times बढ़ गया capacitance, तो बदाएग, dielectric का फाइदा है कि नहीं है, चार ज्यादा store कराना, तो क्या करेंगे, dielectric भरेंग नहीं भरेंगे, तो भरना जरूरी है, ठीक है, note कर लिए जतनी बते हैं, चलिए, एक डाल दीजिए, concept, heading, concept क्या रहेगा, combination of, combination of, small n, small मुनों दिखना, छोटा वला n माना ठीक है, combination of, n, spherical drops, combination of, n, spherical drops, ठीक है, मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है, कि n, spherical drop है, n की value कुछ भी हो सकती है, 27 है न, और 64, कुछ भी हो सकता है, तो n, spherical drops का combination बढ़ना है, अगर वो combined होते हैं, तो क्या होगा, एक बड़ी drop बनाएंगे, यह बात से आप agree हो, मालो आपका, मैंने छोटे-छोटे, 25 बुन दिया, 27, 27 drop दिये, dropper से मैंने निकाला, इसे, एक drop, दो drop, तीन drop, 27 drops आपके हाथ में रखा, क्या वो drop बड़ी नहीं हो जाएगी, सोची ज़र सा, बड़ी हो जाएगी ने, combined होगे अपने आप, वो combined हो जाएगे, और एक बड़ी drop बना लेगे, अगर contact में है तो, अलग-अलग रखोगे तो हो सकता है कि न, combined हो, लेगे अगर combined हुए, तो एक बड़ी drop ज़रूर बनाएगे, clear ना, इस पर questions आते हैं, नेटे की जाम में, चले बढ़े, ओके, तो पहले heading लगा दिए आपने, heading क्या लगा आपने, combination of an spherical drops, तो पहले theory पढ़ लेते हैं, फिर एक question देती हैं, ठीक है ना, theory पढ़ लिजिए पहले, नहीं कहेंगे, sir, theory नहीं पढ़ा है, पहले question उठाग देती हैं, है न, इतने समझदार होते हैं, यहां क्यों आती हैं, चिव बच्छों, है के नहीं, है न जिशार, तो पहले theory पढ़ा दिया जाए, चलिए, तो n drops है देखिए, यह है n drops, हम थोड़ा सा diagram मना रहे हैं बच्छों, क्या बना रहे हैं, diagram, diagram मनाना सबको आता है, ऐसे यह drop बना लीजी छोड़ा सा, ज्यादा नहीं, आपकी मर्जी अपने हिसाथ बना लीजी, ठीक है, यह हम मालेते हैं n drops है, ठीक है, और यह बना आते हैं, to form a single large drop, single large drop, देखो, बन गया अदर large drop, very good, इसका अपना radius होगा, अब यह बताओ, इसका radius, एक drop का radius, क्या इसके drop radius के बराबर होगा, इस चोटे से, चोटे से, ड्रॉप का, जो radius होगा, क्या बड़ी वाले drop के radius की बराबर होगा, कहोगे नहीं सर, पागल होगे, आप लेजी उसे, इस चोटा सा, बड़ा सा, कैसे बन बन भाएगा, है ला, छेए चलो इस उभाद से मैं माल लेता हूँ तो बड़े वाले रेडियस कितना माल लेता है माल ले बोलो निचल्प बड़े वाले ट्राप का रेडियस किया है ट्स एट इसका मैं बीव olan यहीं अफ रेडियस of each small drop कितना हमें माल लिया है small r माल लिया charge on each drop छीक है ना each drop पर charge कितना होगा है small q माल लेते है बोलो सही है and potential potential on each drop कितना small v कोई confusion है हाथ तक चलिए radius of radius of large drop कितना capital r charge on large drop capital q potential on large drop capital v कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं ना तो पहले इतना लोट कर दीजिए देखे आपने सम्माल लिया ये सभी मिलकर की एक बड़ा drop बना रहे हैं ये बताए जितना जगह ये मिलके घेरेंगे क्या उतना जगह ये नहीं घेरेगा उतना ही जगह घेर रखेगा ना भाई यहाँ पर सो लड़के हैं सो लड़के ग़र घेर के रखे हुए है एक जगह पे अगर उनको हटा करके एक उतना बड़ा जगह बना दिया एस्पेस सो के लगाबर तो बराबर होगा जगा है, है ना, एक स्पेस मतलब कोई घर बना दिया जाए तो उतना ही बड़ा होगा तो कहने कर सिंस यह है, जो इतना जगा घर रखा है, उसका भी जगा उतना ही मिलेगा तो कहने के सिंसिये हैं, दोनों का volume बरादर रहेगा, क्या रहेगा, तो ऐसे जब question मिले, तो volume हमेशा क्या रहेगा, equal होगा, तो हम ये कह सकते हैं क्या, volume of bigger drop, bigger drop या larger drop is equal to n into volume of, कितनी drop है, n drop है न, तो n into volume of one single drop, single small drop, small drop, ये हमेशा valid है, आपके लिए, clear, तो volume निकाल सकते हैं क्या है, कैसे निकालेंगे volume, by sphere है ये, इस पर देखा है न, गोला, football, है न, तो उसका volume कैसे निकालते हैं, अब mathematics थोड़ी तो आती होगी अब लोग को, 4 by 3 pi r cube, बोलो पढ़ा है, इदर नहीं आनी चाहिए, है न, ठीक है, तो volume of bigger drop, लिखेंगे 4 by 3 pi r cube, बोलो सही बात है, बराबर कर देंगे n into, इस small drop का radius कितना माने हो बेटा, r, है न, तो 4 by 3 pi r cube, बोलो सही है, 4 by 3 cancel, pi से pi मर गया, बहुत सही, अच्छा हुआ कट गए दोनों, है न, अब क्या बस्या, r cube is equal to, r cube is equal to n into r cube, cube root ले लो बेटा, r is equal to कितना हैगा, इसका आज अगर n के power 1 by 3 into small r, बोलो सही बिखा है, तो एक relation मिल गया, यह है trick, small drop और body drop के radius के बीच एक relation मिल गया, जिसका यूज हम कर सकते हैं, in future में आगी concept समझ लें, clear, तो पहला note करिए हतक, coin note करिए,